स्वागत है आपका आपकी यूट्यूब चैनल एम डेलवे में आज हमारी कोश्ण आंसर की क्लास नंबर 18 है देव सी से हल का देखो मुझे लगता है कि एक्जाम बहुत जल्द होने वाला है तो आप प्लीज बी सीरियस इतना यूनो अपना टाइम पूरा एडिकेट कर दीज आपने डेली लगाने हैं जैसे कि मैं अगर आपको कहूं तो मैंने कहा था मेरे कमुनिटी पेज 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 भी मैंने आज ही सुबह अपलोड किया है कि 200 कोश्ण जी के किसी भी वेबसाइट से किसी भी अप्लिकेशन से आप लगा सकते हो 25 कोश्ण माथेमाटिक्स के और 25 इस कोश्ण अप्रोक्स कुस्तो मैंने रिजनिंग के कहे आपको ठीक है तो इस तरह से आप 200 कोश्ण अगर डेली बेसिस पे लगाओगे न तो आप निश्चित हो जाओगे आपका सेलेक्शन कंफर्म हो जाएगा लेकिन अगर आप सोचूगे कि मैं पहले कॉपी पढ़ ल रहे हो सही तो पढ़ रहे हम जो पढ़ रहे है उसमें से कौन सा मोस्ट इंपोर्टन पॉइंट है इस तरह से ठीक है और आपको कहां से पढ़ना है आपको पढ़ना है जनल नौलेज की इबुक जो हमारी एम रेलवे की बुक है आपको यह कैसे मिलेगी आपको क्या करना प टीपी दालना है फिर आपके पैसे कट हो जाएंगे दस मिनट के बाद आपके मुबाइल के डाउनलोड वाला जो सेक्शन होता है वहां पेज चेक करना है आपको यह पीडियाफ मिल जाएगा ठीके पहला ही पेज यही है पहला पेज तो आपको तुरंद समझ में आ जाएगा कि भाई पीडियाफ हो गया हमारा इबुक हमको मिल गया है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ जिन लोगों ने भी क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने मेरा इबुक लिया है और मुझे गारेंटी है इसके बाहर कुछ भी नहीं जाएगा हिस्ट्री जोग्रफ इंडिय रिविजन करो और कम से कम हजार कोशन अपनी और से सॉल करने की कोशिश करो ठीक है चलिए बहुत हो गई बाते स्टार्ट करते हैं कोशन नंबर वन क्या कहता है इन विच आव दो फॉलॉंग येस दिडि युनाइटे नेशन कम इन्टू एग्जिस्टन निमन लिखित में से किस वर्ष में संयुक्त राष्ट्र अस्तित्व में आया तो देखो युनाइटे नेशन जो है वो 24 अक्टोबर 1945 को इस्टाबलिश हुआ है इसका हेड़कॉर्टर कहां पर है नियॉक युएस से ठीक है यह आपको याद रखना है इससे कोशन बनता है युनाइटे चुटी मुटी ऑगनाईजीशन उनसे कोशन बन जाता है 24 अक्टोबर को हम क्या सेलिपरेट करते हैं हम सेलिपरेट करते ही युनाइटे नेशन दे तो इसका राइट अंसर क्या है 1945 ऑफ राइट आंसर ठीक है नोटिट डाउन नेक्स कोशन आजके कोशन जो है बहुत बढ सा रहे हैं आनी भी चाहिए आज कितने मांस का रहे Kenya का के बताना ऑलके क्टा कि Is the name of the parliament धिकए उत्ता किस देश की संसद का नाम है तो यह देखो Finland का Finland की जो संसदे है उसका नाम है उत्ता थी सब्सक्राइन नेक्स तो इपडर चुणिता मों को नज सबूर्जच लोगें में मैं नतों सी सदूर्ष ुंज गुर्याइं आपको jak जिए पूर्डाइं लिखूर स्दूरी युक . मौन से नज सबूर है कौनसे लिखूर ससगे तेनly को अप को 24 त्यार्लर ल जिए technique डिगरी वाले लाइन लिख के दिया, 10 डिगरी, 8 डिगरी, 9 डिगरी वाले लिख के दिया, मैंने आपको 45 डिगरी वाला जो लाइन है वो लिख कर दिया है तो मैंने सारे, I think मैंने approximately 18 ऐसे लाइन लिख कर दिया है, जिससे question बनता है ठीक है समझ रहो इसलिए मैं आपको बार-बार कह रही हूँ कि क्यों आपको ये e-book पढ़ना है तीन बार ये अगर आप एक बार पढ़ोगे धान में रह जाएगा दूसरी बार पढ़ोगे तो बहुत ही अच्छी सोगा तीसरी बार पढ़ोगे तो आप exam के लिए ready हो जाओगे मैं अपने मुझ से अपनी तारीफ नहीं करना चाहती है बस मैं इतना चाहती हूं कि जिन लोगों ने भी पैसे लगाए है ठीक है पैसे इन्वेस्ट किये हैं उनको return मिलने चाहिए और return का मिलेगा जब आप इसको तीन बार पढ़ोगे तो हमारे बीच में इंडिया का और पाकिस्तान का जोग्रफिकल एरिया वह आया उसने मैपे सिधे सिधे ड्रॉप कर दिया उसको लगा कि जैसे पूरा जो महां का जमीन है वह पूरा काइंड ओफ प्लेन है बटो प्लेन नहीं था वह टुटेली जो है पाहाड वगेरा है वहां पे तो यह रे नीन में थे जो उसे कुछ बता भी नहीं पाए तो इस तरह से चीज़े ठीक है नेक्स्ट है मैक मोहन लाइन मैक मोहन लाइन हमारे और चाइना के बीच में एक बारंडरी बताता है सेकंड है 24 दिग्री पैरलल लाइन यह जो है देखो 24 दिग्री पैरलल लाइन इंडिया औ पाकिस्तान के मच्वारे इदर आ जाते क्योंकि पानी में बाउंडरी का इतना समझ में नहीं आता तो यह भी कोशन बनेगा क्योंकि जनवरी जनवरी लास्ट लाइस डिसेंबर अक्चली डिसेंबर 2020 में यह इंसिडेंट बहुत जादा हो चुके थे कि हमारे मच्वारे उ सब्सक्राइब लाइब तो यह आद करना है तो मेरी आप से रिक्वेस्ट है कि सारा कुछ पड़के जाना प्लीज क्योंकि देखो इन अपॉरिशलिय बाहत बढ़िया है आज से जितने जादे वामाएं नहीं हैं तो इनो लाइक कि आप कर सकते हो कर सकते हो ठीक है जितना स से रिलेटेड जितने भी छोटी मोटी ओर्गनाइजेशन से उसके बारे में कोश्चन बनता ही बनता है तो इंटरनाशनल कोट अफ जस्टिस का जो हिटकॉर्टर है वो दहें नीदर लैंड में है और इसमें 15 जज होते कितने जज होते बच्चों 15 जज होते हैं और इसका क्य क्या होता है पॉलिटी में मैंने आपको पीडियाफ में लिखे देया है कि इतने लोग आये तब ओफिस स्टार्ट हो जाएगा जैसे कि इंटरनाशनल कोट अफ जस्टिस का कोरम 9 जर जाने के बाद स्टार्ट हो जाता है 9 जर अगर आ गए तो फिर वह केस की सुनवाई इंटरनाशनल कोट अफ जस्टिस का कोरम कितना है नाइन है वो भी याद रखना है ठीक है और अगर ऐसे पूछा जाए कि बहाई इंटरनाशनल कोट अफ जिस्टीस में अनाय जिशों के संख्या कितनी है तो वह है 15 कितनी है 15 है याद रखना है नेक्स कोशन है which of the following years you would associate it with the foundation of Indian National Congress आइनसी देखो कभी भी कोई भी पेपर जिसमें हिस्ट्री आती हो ठीक है हिस्ट्री आती हो उसमें आइनसी से कोशन अगर नहीं बना तो समझ लेना कि सामने वाला आपको फैल करना चाता है क्योंकि आइनसी एक ऐसा टॉपिक है हिस्ट्री के लिए हमारे लिए अक्चली प्राउड का मुवमेंट है कि आइनसी बनाओ और फिर मुवमेंट वगेरा स्टार्ट हुए तो अगर एक्जामिनोर को पेपर गंदा सेट करना है तो वो आइनसी के बारे में नहीं पुछेगा यह एक सिंपल सा टॉपिक है अगर एक बार पढ़ लोगे तो इंट्रेस जाग जाएगा और हो जाएगा तो आइनसी जो है हमारा इंडियन नाशन कॉंग्रेस यह डिसेंबर 1885 में स्टार्ट हुआ था इसका पहला जो आधी विशन कहो या फिर पहली मीटिंग कहो यह हुई थी मुंबई में ठीक है बॉंबे में और 72 डेलिगेट्स आये थे और 72 सारे की सारे डेलिगेट्स वकील थे ठीक है उस ताइम पर वकीलों का बहुत ही जादा दबदबा था उस ताइम पर सब लोग वकीली की तरफ बारिश्टर बनने के लिए जाते जैसे अब सबके सब इंजिनियरिंग के तरफ जाते हैं और फिर एक टाइम आएगा कि इंजिनियरिंग के तरफ रुकाओ कम हो जाएगा वैसे कम हुई रहा है और फिर कोई दूसरा फिल्ड आ गया जाएगा तो उसी तरह से चीज हुई थी यह 18-90s, early 90s या फिर late 90s के टा और 72 delegates आये थे उसका president कौन था तो president देखो A.O.Hume था ठीक है A.O.Hume ने क्या, actually A.O.Hume एक ब्रिटिश था बट उसने kind of आप कह सकते हो कि उनकी चाल भी हो सकती है और यह भी society के लिए validation करने के लिए उसने help की थी कि भाई Indian National Congress करके committee बनाई जाए एक organization बनाई जाए तो इसका right answer क्या होता है बच्छो 1885 ठीक है आज के questions easy भी है और थोड़े से moderate भी है सारे questions आपको आने चाहिए ऐसी मैं आशा करते हूं ठीक है next है the weight of man will be dash on the surface of moon of his actual weight तो आदमी का वजन dash हो जाता है जब वो अपने वास्तिविक वजन के चंद्रमा की सता पर होता है तो जब हम चंद देखी होगी जो Apollo 11 की जो documentary है जिसमें मुझे तो ना वो थोड़ा सा अगर आप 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 आपको टाइम मिलेगा फुरसत में मुझे लगता है वो नकली नकली ऐसे जंप कर रहे थे दो ऐसे लगी नहीं रहा था कि वो चंद्रमा पे और इसके बारे में बहुत बहुत कि वो चंद्रमा पे पहुंचे यह नहीं थे लगता है ऐसे अभी तो देखो अभी तो हम इतना साथा आगे बढ़ चुकी कि हां चंद्रमा पे चले जाएंगे और फिर ओड़ेंगे भी है ना जम भी करेंगे तो इस तरह से तो याद रखना 1 6 है हमारा वेट अगर हम मून कि अफिछ जया परने इंडिय कैट इंडिया में आलेक्सआंडर कब आया था यह कुश्वन बना है तो यह देखो 326 में आया था कब आया था का आया है 326 में आया था BC ठीक है इस विसन पूरव में आया था और इस आज़ा नंद डानेस्टी को खतम किया फिर ये चला गया धरी फिर पूरी तरह से खतम हुई देन चद्रकुप्त मोया आया चद्रकुपत मोया ने अपना इन डानेस्टी की स्थापना की देन बिनन दुसाव देन अशोका फिर अशोका के बाद सब कुछ कोcost खॉतम हो गया फिर नई डानेस्टी आई तो ये बैहने chronology आपको बताई थी ती क्या ये याद रखना है आपको next है khyber pass is in तो जो khyber का दर्रा है वो कहां पे है तो ये अफगानिस्तान में है ठीक है ये most important है तो ये आपको याद रखना है हाल फिलाल news में था तो khyber जो pass है ये कहां पर है बच्चों अफगानिस्तान में है actually अभी फिलाल अफगानिस्तान में अफ़रा तफरी चल रही है तो अफगानिस्तान से related कुछ news है या फिर अफगानिस्तान से related कुछ static वाला अगर portion है ना बच्चों तो वो आपको याद कर ले क्यूंकि उससे question बनने वाले ठीक है next है Southern Railway Headquarters तो इसमें confusion हो सकता है बहुत सारे बच्चों को अगर अपने Headquarters वाला जो मैंने आपको कहा था वो याद ने किया होगा तो Southern Railway का जो Headquarters है वो है चन्नई में कहां पर है वो है चन्नई में लेकिन अगर आप Southern Central वाला का हो तो वो है सिकंदराबाद में ठीक है और Southern Coast Coast वाला का हो तो वो कहां पर है विशाखा पत्नम में तो यह आपको याद रखना है जो Southern Railway है उसका Headquarter है चन्नई जिसमें 5 Division आते है कौन-कौन से चन्नई, मदुरई, त्रिची, त्रिवेंद्रम, पालगाट ठीक है कौन से-कौन से चन्नई, मदुरई, त्रिची, त्रिवेंद्रम, पालगाट तो यह आपको ऐसे याद करना है सब कुछ याद करना पड़ेगा तभी जाके आपको Marks मिलेंगे जाए 5 divisions सिकंद्राबाद 822 The first woman Chief Justice of High Court of India was question अच्छे से पढ़ो यहाँ पर confusion हो सकता है दो पहली महीला कौन थी जो उच्छ नाले की महीला मुख्यादिश बनी है तो वो थी लीला सेट आप गलती से फातिमा बीवी ना क्लिक कर देना भाई देखो यहाँ पर हाई कोट के बारे में बात की गई सुप्रीम कोट के बारे म इंडिया तो आशा करते हूं कि आप लोगों को सारे questions बने होंगे आपका score please comment section में comment करके बताना और जितना जादा हो सकता है उतना जादा खुद को safe रखो healthy रहो अच्छे से नीन लो जादा से जादा revision करो thank you so much for watching please subscribe to my channel share this video like this video and please keep revising thank you